priyanka chopra ने अपने बॉलीवुड के करियर के बारे में कई सारे चौंका देने वाले खुलासे किए हैं और अब priyanka chopra ने एक और शॉकिंग खुलासा किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि कैसे जब एक Director ने priyanka chopra को अंडरगारमेंट्स दिखाने के लिए फोर्स किया तब salman ने प्रियंका की इज्जत बचाई। जी हां, प्रियंका ने खुलासा किया है कि वो एक फिल्म कर रही थी और उस फिल्म का गाना ऐसा था कि उन्हें एक-एक करके अपने कपड़े उतारने थे। तब प्रियंका ने अपनी स्टाइलिस्ट से पूछा कि क्या मैं ज्यादा कपड़े पहन लूं ताकि मेरी स्किन ना दिखे, वरना कपड़े खत्म हो जाएंगे और मेरे अंडरगारमेंट्स दिख जाएंगे। तब Director बीच में आया और Director ने कहा कि अगर हीरोइन के अंडरगारमेंट्स नहीं दिखेंगे तो फिर फिल्म कोई नहीं देखेगा। जिसके बाद प्रियंका को बहुत बुरा लगा और प्रियंका ने वो फिल्म बीच में ही छोड़ दी, वो सेट पर गई नहीं। इसी बीच प्रियंका जब उनकी दूसरी फिल्म शूट कर रही थी तब वो Director दूसरी फिल्म के सेट पर प्रियंका से झगड़ने के लिए पहुंच गया। तब salman khan बीच में आए और उस Director को रोका। प्रियंका ने अपने करियर को लेकर यह भी खुलासा किया कि उनका मैनेजर उन्हें कुछ Director प्रोड्यूसर्स से मिलवाने लेकर गया था और तब उन्होंने प्रियंका को कहा कि जरा घूम के दिखाइए। इसके बाद उन्होंने प्रियंका को कहा कि आपको ब्रेस्ट इम्प्लांट्स करवाने पड़ेंगे, आपको अपने बम थोड़े हैवी करवाने पड़ेंगे, जॉ लाइन पर भी थोड़ा वर्क करवाना पड़ेगा, चिंता मत करो, यूएस का एक डॉक्टर है जिसे मैं जानता हूं, वहां पर जाकर आप आपका इलाज करवा सकते हैं। प्रियंका का कहना था कि सबसे बड़ी बात, मेरे साथ जो मैनेजर था वो ये सब करवाने के लिए मान गया था। हालांकि प्रियंका ने कहा कि उन्होंने ये कुछ भी नहीं करवाया, जैसी थी वैसी रही और, और उसी तरह से उन्होंने इस इंडस्ट्री में अपना करियर बनाया है।